हेलो गाइस, आज की इस video में हम बात करने वाले हैं pnb csp के Account Opening Commission के बारे में। हाल ही में एक सर्कुलर जारी किया गया जिसमें Account Opening Commission को पांच कैटेगरी में डिवाइड कर दिया गया है। तो गाइस, आज की ये video आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है, video complete watch करिएगा। मेरा नाम है Pravin, आप देख रहे हैं PNB BC YouTube channel. Guys, अगर video पहली बार देख रहे हैं तो यार प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में घंटे वाले बटन को भी दबा दीजिएगा ताकि आपको रेगुलर video मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस video को। तो गाइस, ये अपने रिवाइज commission का पीडीएफ है जो कि सोशल मीडिया पर बहुत तेज़ी से वायरल हो रहा है। चलिए अब इसको समझ लेते हैं कि रिवाइज commission में कहाँ कुछ बदलाव किया गया और पहले हमें किस प्रकार से commission मिलता था, दोनों ही चीज़ों को अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है। तो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं अपने एग्जिस्टिंग commission के बारे में कि पहले जो हमें बीस रुपये का commission अकाउंट ओपनिंग पे दिया जाता था वो किस तरीके से दिया जाता था, ठीक है। तो गाइस, जो हमारा बीस रुपये का commission था वो दस रुपये और दस रुपये दो भागों में बटा होता था। तो दस रुपये जो था at the time of account opening, जैसे ही आप कस्टमर का खाता खोलते थे अपने pnb kiosk portal से और खाता सक्सेसफुल खुल जाता था तो आपका दस रुपये बन जाता था, ठीक है। और जैसे ही कस्टमर सौ रुपये जमा करता था खाता खोलने के बाद अपने खाते में, तो आपको उसका दस रुपये बनता था। मिनिमम सौ रुपये यहाँ बताया गया है ना, मिनिमम बैलेंस आप सौ रुपये एट द अकाउंट ओपन, ठीक है। तो खाता खुलने के बाद जैसे कस्टमर सौ रुपये अपने खाता में जमा करता था तो उसका आपको दस रुपये बनता था। इस तरीके से आपको बीस रुपये मिलता था पहले का जो सिनेरियो था उसमें। लेकिन वर्तमान जो रिवाइज commission जारी किया गया है उसमें बहुत सारी कंडीशंस लगा दी गई, ठीक है। पहले क्या था कि आपका खाता फ्रीज हो चाहे अनफ्रीज हो, जैसे आपने एक महीने में जितना खाता खोला उसका commission जो आपका महीना क्लोज होने के बाद बन जाता था ठीक ठाक से, ठीक है। उसमें कहीं कोई कंडीशन नहीं था खाता आपका फ्रीज है कि अनफ्रीज है। लेकिन अब जो रिवाइज commission जारी किया गया है उसमें कंडीशंस लगा दिया गया है। तो चलिए अब आप उसको समझा देते हैं कि कहाँ आपको सावधानी रखनी है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो आपका रिवाइज commission ये आपका कॉलम बनाया गया है, इसमें देखिए बांट दिया गया है account open with initial deposit दे दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे तो ठीक था कि यहाँ मिनिमम दिया गया था सौ रुपये का, बस एक ही कंडीशन था, लेकिन यहाँ कई कंडीशन बना दिए गए हैं, तो उस चीज़ों को समझ लीजिए आप, ठीक है। और क्या लिखा है यहाँ पे, account open with initial deposit, यानी कि जो आपका इनिशियल डिपॉजिट है उसके अकॉर्डिंग आपको commission कितना मिलेगा वो इधर दिया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले बात किया गया जीरो बैलेंस। अगर आप किसी कस्टमर खाता खोलते हैं और उसमें पैसा ही नहीं जमा करते हैं तो आपको कितना commission मिलेगा, केवल पाँच रुपये commission मिलेगा। ये कब मिलेगा पाँच रुपये का commission, उसको भी समझ लीजिए। यहाँ लिखा है क्या, upon open the account and after debit free, sorry after debit unfreeze by base branch, यानी कि पाँच रुपये कब आपको मिलेगा, जब आप खाता खोलेंगे और उसको अपने बेस ब्रांच से अनफ्रीज कराएंगे तब जाके आपको पाँच रुपये मिलेगा commission, ठीक है। जीरो बैलेंस पर अगर खाता खोलेंगे, कस्टमर खाते में एक रुपये नहीं जमा कराएंगे तो आपको पाँच रुपये commission कब मिलेगा, जब आप इस खाते को अपने बेस ब्रांच जहाँ से आपको बीसी मिली है वहाँ से जाके इसको अनफ्रीज कराएंगे तब जाके आपको पाँच रुपये मिलेगा। अगर आप अनफ्रीज नहीं कराते हैं तो आपको ये पाँच रुपये का commission भी नहीं मिलने वाला, ठीक है। इसीलिए हमने अपने थंबनेल में लिखा था कि पीएनबी अकाउंट ओपनिंग जो है उसका commission जीरो कर दिया गया है। तो यही चीज़ है, अगर आप खाता देखिए अगर उसको अनफ्रीज नहीं कराएंगे बेस ब्रांच से तो वो आपका जीरो हो जाएगा, वो आपका पाँच रुपये काउंट नहीं होगा। जब तक खाता आपका अनफ्रीज नहीं होगा बेस ब्रांच से तो वो, वो commission आपका जीरो ही काउंट किया जाएगा। समझ पा रहे हैं आप लोग ना। और पहले क्या था यहाँ पे कि यहाँ पे जो आपका था खाता चाहे फ्रीज हो चाहे अनफ्रीज, खाता खुल गया तो दस रुपये आपका बन गया, लेकिन यहाँ पे अब आपको दस रुपये नहीं बनने वाले, पाँच रुपये कब बनेंगे? देखिए खाता खोलने के केवल पाँच ही रुपये मिलेगा, वो भी कब मिलेगा? जब आप इसको बेस ब्रांच से अनफ्रीज कराएंगे, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा, ये नहीं खाता खोलते जाए सब फ्रीज के फ्रीज ही है। पहले गाइस हम लोग को एक पीडीएफ मिलती थी हर हफ्ते या महीने में, जिसमें कि ये बहुत बहुत सारे ऐसे बीसी थे जिनका बहुत ज़्यादा ज़्यादा अकाउंट पेंडिंग रहता था, मतलब फ्रीज होता था, उसको अनफ्रीज कराना होता था, तो उसका भी commission उनको मिलता था। लेकिन पीएनबी ने अब क्या किया, इसको देखिए अपडेट कर दिया गया। अगर यहाँ पे आपका अब के सिनेरियो में अगर आपका खाता अगर फ्रीज है तो उसका आपको commission नहीं मिलेगा, इस चीज़ को आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो पहला हमने आपको बताया कि जीरो बैलेंस पे अगर आपका जीरो बैलेंस पे खाता खोलते हैं, उसमें एक भी रुपया नहीं जमा करते तो आपको पाँच रुपये मिलेगा। कब मिलेगा? जब आप उसका खाता बेस ब्रांच से अनफ्रीज कराएंगे तब मिलेगा। अगर ये खाता फ्रीज ही रह गया तो आपको एक रुपये नहीं मिलेगा, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट वाले में अपना more than zero balance to सौ रुपये, यानी कि कस्टमर खाते में आप एक रुपये से लगाए सौ रुपये तक अगर जमा करते हैं तो आपको दस रुपये का commission मिलेगा, ठीक है। टोटल जो commission बनेगा दस रुपये का मिलेगा। ये कब मिलेगा? जब कस्टमर खाते में आप एक रुपये से लगाए सौ रुपये के बीच में जमा कराएंगे तब, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो, जो दस रुपये commission है वो आपको दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिए गए, पहला आपका पाँच रुपये, फिर पाँच रुपये, ठीक है। ये पाँच रुपये वाला कब मिलेगा? जब आप उसका खाता खोलेंगे और बेस ब्रांच से जाके अनफ्रीज कराएंगे तब पाँच रुपये का बनेगा। और जो दूसरा पाँच रुपये जो आपका है, यहाँ पे लिखा है after three month on maintaining the quarterly average balance, यानी क्यू ए बी। अगर कस्टमर अपने खाते में तीन मंथ तक सौ सौ रुपये मेंटेन करके रखता है तो उसका आपको पाँच रुपये तब मिलेगा। अगर कस्टमर सौ सौ रुपये नहीं मेंटेन करता है, मान लीजिए आज सौ रुपये जमा किया, अगले महीने निकाल लिया सौ रुपये, ठीक है, फिर वो खाता जीरो कर दिया, तो उसका आपको पाँच रुपये नहीं मिलने वाला। इस बात को ध्यान रखिएगा। तो जब आप खाता खोलेंगे तो कस्टमर को बता के खोलिएगा कि आपको अगर सौ रुपये जमा कर रहा है तो सौ रुपये उसको तीन महीने तक जमा रखने हैं, ठीक है। ऐसा नहीं कि आज जमा के कल निकाल लेगा तो आपको एक रुपये बैलेंस जो उसका commission नहीं मिलेगा दोस्त। तो यहाँ लिखा गया है कि रेट पाँच रुपये after three month maintaining the quarterly average balance Q A B equal or more than the initial deposit amount, यानी कि जो आपका क्यू ए बी होना चाहिए वो तो या तो सौ रुपये हो या तो सौ रुपये से बेसी हो, तभी आपको पाँच रुपये मिलेगा। तो आप कस्टमर को बिल्कुल समझा दीजिएगा कि जो आप खाता खुलवा रहे हैं, अगर आप सौ रुपये जमा कर रहे हैं उसमें, तो सौ रुपये आपको रेगुलर होना चाहिए खाते में तीन महीने तक, ठीक है। ये आपका दस रुपये commission यहाँ मिलेगा। अब बात करते हैं अगला जो अपना स्ट्रक्चर है commission का, इसमें देखिए आपको पाँच, सॉरी इसमें जो आपको मिलेगा पंद्रह रुपये मिलेगा। तो ये पंद्रह रुपये कब मिलेगा, ये भी इसमें भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो जब आप यहाँ लिखा है ना कि रेट एक जो यहाँ दिया गया है एक सौ एक से पाँच सौ, यानी कि जब आप कस्टमर खाते में एक, एक सौ एक रुपये से पाँच सौ रुपये के बीच में जब जमा कराएंगे तब आपको पंद्रह रुपये मिलेगा। ये भी दो पार्ट में मिलेगा। पहला जो आपको पाँच रुपये है वो वही चीज़ है, पहले वाला कंडीशन है कि खाता खोलेंगे और जब उसको बेस ब्रांच से अनफ्रीज कराएंगे तब आपको पाँच रुपये बनेगा। और जो अगला जो आपको दस रुपये जो बनेगा वो, वो वही है कि after three month maintaining the Q A B, यानी कस्टमर अगर अपने खाते में एक सौ एक रुपये से लगाए, अगर वो खाता खुलवाते समय एक सौ एक रुपये मान लीजिए जमा किया, तो तीन महीने तक लगातार उसके खाते में एक सौ एक, एक सौ होने चाहिए या इससे अधिक हो, तब आपको ये दस रुपये मिलेगा, नहीं तो ये दस रुपये नहीं मिलने वाला है। अगर मान लीजिए आपने कस्टमर का खाता खोला और पाँच सौ में खोल दिया, खाते में शुरुआत में पाँच सौ जमा करा दिया, तो तीन महीने तक उसे खाते में पाँच सौ, पाँच सौ का एवरेज बैलेंस आना चाहिए, तब जाके आपको ये दस रुपये मिलेगा। अगर अगर ये एवरेज बैलेंस आपका, अगर आपने पाँच सौ जमा कराया उससे कम हो गया, चार सौ हो गया, तो आपको रुपये नहीं मिलने वाले हैं। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो आप क्या करिए कि हमारे हिसाब से देखिए, आपका चाहे एक सौ एक जमा हो चाहे पाँच सौ जमा हो, मिलने कितना है दस रुपये मिलने, तो आप कस्टमर से दो सौ जमा करा लीजिए, तीन सौ जमा करा लीजिए, ठीक है। और उसको बता दीजिए कि भैया आप तीन महीने तक इतना पैसा रख, बना के रखिए खाते में मेंटेन करके, ठीक है। तो इस तरीके से आप कस्टमर को समझा दीजिएगा, तब आपको यहाँ पे दस रुपये इसके मिलेंगे और पाँच रुपये अकाउंट खोलने के, अनफ्रीज कराने के मिलेंगे, तो पंद्रह रुपये आपके बनेंगे, ठीक है। अब अगला बात करते हैं कि पाँच, जब खाता आप खोलेंगे और उसमें जब जमा कराएंगे पाँच सौ एक रुपये से एक हज़ार के बीच में, तब आपको जो commission मिलेगा वो बीस रुपये मिलेगा, ठीक है। ये भी दो भाग में है, पहला पाँच रुपये आपको मिलेगा खाता खोलना और बेस ब्रांच से जो अनफ्रीज कराएंगे उसका पाँच रुपये पहले की तरह मिल जाएगा, ठीक है। और जो पंद्रह रुपये जो है यहाँ पे आपको मिलेगा वो वही है कि after three month maintaining Q A B, समझ रहे हैं, यहाँ नीचे लिखा गया है क्वार्टरली एवरेज बैलेंस, ठीक है। अगर कस्टमर मान लीजिए कस्टमर खाते में आपने छः सौ जमा करा दिया तो वो तीन महीने तक छः सौ छः सौ होना चाहिए, तभी आपको ये पंद्रह रुपये मिलेगा। अगर क्यू ए बी निकाला जाता है और आपको छः सौ से कम आता है तो फिर आपको ये जो पंद्रह रुपये ये नहीं मिलने वाले, केवल पाँच रुपये ही मिलेंगे। इस बात को ध्यान रखिएगा, बहुत काफ़ी चेंजेज हो गए हैं जो कि अब सभी बीसीओ को ध्यान देना खाता खोलते समय, ठीक है। तो यहाँ आपको बीस रुपये कब मिलेगा, जब आप पाँच रुपये तो खाता खोलने का मिल गया, अनफ्रीज कराने का पंद्रह रुपये तब मिलेगा जब आप तीन महीने तक कस्टमर अपने खाते में क्वार्टरली एवरेज बैलेंस मेंटेन करता है तो उसका आपको पंद्रह रुपये मिलेगा, ठीक है। और नेक्स्ट बात करते हैं ये पच्चीस रुपये का, जो कि देखिए ये बदलाव है अपने commission structure में। यहाँ हाईएस्ट जो पच्चीस रुपये कर दिया गया, पहले बीस रुपये था, लेकिन अब जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पच्चीस रुपये किया गया है, जो कि अच्छा है, लेकिन कस्टमर खाते में पैसा भी तो मेंटेन करना पड़ेगा। तो यहाँ देखिए जो यहाँ लिखा गया एबव एक हज़ार, यानी कस्टमर जो अपने खाते में एक हज़ार से ऊपर जमा करेगा तब आपको पच्चीस रुपये मिलेगा, ठीक है। एक हज़ार से ऊपर होना चाहिए, एक हज़ार नहीं, एक हज़ार से ऊपर, यानी कि ग्यारह सौ या एक हज़ार एक रुपये हो गया या ग्यारह सौ, बारह सौ, तेरह सौ जो जमा करते हैं लोग, तो जब एक हज़ार से ऊपर आप जमा करवाएंगे तब आपको पच्चीस रुपये मिलेगा, वो भी दो पार्ट में मिलेगा। पहला जो पाँच रुपये आपको मिलेगा वो है जब खाता आप अपने बेस ब्रांच से अनफ्रीज कराएंगे तो उसका पाँच रुपये बनेगा, वो सभी में यही कंडीशन है कि पाँच रुपये जो आपको मिलेगा, खाता खोलेंगे अनफ्रीज कराएंगे, पाँच रुपये बन गया, ठीक है। बात बाकी का जो सबसे इंपॉर्टेंट यही है कि कस्टमर का जो खाता आप खोल रहे हैं, जो अमाउंट जमा करा रहे हैं उसके खाते में, वो उसको तीन महीने तक मेंटेन करके रखना है। अगर उससे कम बेसी होगा फिर हमारे लिए सभी बीसी भाइयों के लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा commission में, उनका commission डाउन हो जाएगा, ठीक है, अकाउंट ओपनिंग वाला। तो इस बात को आपको ध्यान देना। देखिए यहाँ लिखा ना है रेट बीस रुपये after three month on maintaining the quarterly average balance Q A B या more than the initial deposit. Initial deposit जो प्रारंभिक डिपॉजिट कर रहे हैं कस्टमर, मान लीजिए कि यहाँ पे बारह सौ जमा किया तो जो उसका क्यू ए बी चार्ज होना, जो सॉरी जो क्वार्टरली एवरेज बैलेंस होना चाहिए वो बारह सौ हो या तो उससे अधिक हो, तभी आपको बीस रुपये मिलेगा, ठीक है। अगर उससे कम होगा तो आपको ये जो एक्स्ट्रा जो है अलग से जो commission दिया जा रहा है ये नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। तो आपको यहाँ देखिए इस जो अपना अकाउंट ओपनिंग का जो ये स्ट्रक्चर है इसको आपको समझ लेना है कि पहला देखिए आपको जीरो हमने बता दिया, जीरो में तो केवल पाँच रुपये मिलेंगे आपको, बस आप उस जब उसको अनफ्रीज करा देंगे तो पाँच रुपये आपको तभी मिलेंगे। सभी में देखिए पाँच रुपये दिया गया ना, पाँच रुपये पाँच रुपये सभी में है, वो बस अनफ्रीज कराने के पाँच रुपये। अगर आप सपोज ध्यान रखिएगा आपने खाता खोल दिया और अगर कस्टमर का खाता अनफ्रीज नहीं कराया, वैसे ही छोड़ दिया और महीना बीत गया, आप commission जब बनेगा आपका तो आपका जो वो काउंट अकाउंट ओपनिंग वाला जो commission है वो नहीं काउंट किया जाएगा। समझ पा रहे हैं आपको कि अगर आप खाता खोलते हैं और अगर कस्टमर खाता अनफ्रीज नहीं कराते हैं, मान लीजिए बहुत से बीसी जो बहुत ज़्यादा अकाउंट खोलते हैं, अगर इस चीज़ को आप ध्यान नहीं रखेंगे तो उस केस में क्या होगा आपका कि इसका जो आपने जो अकाउंट खोला होगा उसका commission आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आपको इस चीज़ को एकदम ध्यान रख लेना है, जो भी आप खाता खोल रहे हैं उसको समय समय से अनफ्रीज कराते रहें और महीने के क्लोजिंग तक सभी खाते को अनफ्रीज करा दीजिए ताकि आपका commission जो बने उसमें सभी अकाउंट काउंट हो जाए, ठीक है। और साथ में जो भी आप खाता खोलेंगे कस्टमर को एकदम समझा दीजिए, जो आप प्रारंभिक जो जमा राशि कराएंगे सौ, दो सौ, पाँच सौ, वो उसको तीन महीने तक मेंटेन करके चलना है, तब आपको उसके जो प्रारंभिक जमा राशि के अकॉर्डिंग आपको जो commission बनेगा तब जाके वो commission मिलेगा। अगर वो क्यू नहीं मेंटेन करेगा तो आपका जो commission है, जो एक्स्ट्रा वाला जो commission है वो नहीं मिलने वाला है, ठीक है। केवल पाँच रुपये ही मिलेगा आपको। तो इस चीज़ को आपको ध्यान देना है, बहुत काफ़ी चेंजेज हो गया है जो कि थोड़ा सा कठिन हो गया है। तो कस्टमर के खाते में सबसे जो भी आप खाता खोलेंगे उनसे रिक्वेस्ट करिएगा भैया आपको ये मेंटेन करके चलना है, ठीक है। आप जैसे उसको मोटिवेट कर दीजिए, ठीक है। नहीं तो पहले क्या था कि देखिए यहाँ पे दिया ना है दस रुपये दस रुपये ऑटोमेटिक ही मिल जाता था और इसमें कहीं भी कोई कंडीशन नहीं था कि खाता आपका फ्रीज है कि अनफ्रीज है। जैसे महीना क्लोज हुआ आपका commission बन गया, जितने भी आपने खाता खोला चाहे वो फ्रीज हो चाहे अनफ्रीज हो। तो ये एक थोड़ा सा चेंजिंग है और मेरे हिसाब से जो ये बदलाव हुआ है वो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि पहले देखने में अक्सर मिल जाता जब महीने में हम लोग की फ्रीज वाली लिस्ट आती थी ना तो उसमें बहुत से बीसी का पचास अकाउंट, सौ अकाउंट, दो दो सौ अकाउंट था जो कि गलत था, जो अनफ्रीज लोग नहीं कराते थे, पेंडेंसी पड़ी रहती थी वैसे, ठीक है। तो अब इस तरीके से क्या होगा कि अपने पीएनबी की जो पेंडेंसी भी दूर हो जाएगी और जो सभी लोग अच्छे से काम भी करेंगे। नहीं तो पहले पेंडेंसी बहुत थी अकाउंट अनफ्रीज वाली जो थी, ठीक है। तो इस तरीके से अब ये पेंडेंसी दूर हो जाएगी और ये एक सही कदम है पीएनबी की तरफ से देखा जाए तो। बस थोड़ा सा हम लोग को थोड़ा सा कस्टमर को मोटिवेट करके रखना पड़ेगा, भैया अपने खाते में पैसा बैलेंस मेंटेन करके रखिएगा, ठीक है। तो गाइस यही हमें आपको आज की इस वीडियो में समझाना था। हमें पूरा विश्वास है कि आपको जो चीज़ें हमने सब बताया वो समझ गए होंगे। बस आप लोग को यही ध्यान देना है कि जो भी आप इनिशियल अमाउंट इस पांचों कैटेगरी में जो दिया गया है जो उसको जमा कराएंगे उसको कस्टमर को बताइएगा कि वो तीन महीने तक उस बैलेंस को मेंटेन करके रखेगा, ठीक है, तभी आपका फायदा होगा। अगर नहीं मेंटेन करेगा तो आपका नुकसान हो जाएगा, ठीक है। तो उनको बताइएगा कि जो आप ये सौ, पाँच सौ, दो सौ जो भी जमा कर रहे हैं इसको तीन महीने अपने खाते में बना के बैलेंस रखिएगा, ठीक है। ये नहीं कि इसको निकाल लीजिएगा, ऐसा मत करिएगा, नहीं तो आपके चार्जेस कट जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा कुछ उनको बता के रखिएगा ताकि वो लोग समझे और अपने खाते में बैलेंस। तो गाइस मैं पूरा विश्वास है कि आज के वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा।
और गाइस आप सभी लोग का बहुत बहुत थैंक यू, आप हमारे वीडियो को देखते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है। और बहुत लोग हैं वीडियो को देखते हैं सब्सक्राइब नहीं करते, तो गाइस आप लोग से निवेदन है यार सब्सक्राइब कर दो, उससे एक, एक मोटिवेशन मिलता है, तब हम अगली वीडियो बनाने का मन करता है, ठीक है। तो गाइस मिलते हैं किसी अगली इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। Thank you very much.